सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को फॉर यू कैसे तू ऐसे बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलने के लिए और लाइक बटन प्रेस करें हालो फ्रैंज, वेलकॉम टू माँ चैनल फॉर यू कैसे तू ऐसे मैं हूँ आपकी हर्षी आज की पहली में क्रिश्ना नाम का एक लड़का है और उसके पिताजी साइंटिस्ट है एक दिन क्रिश्ना अपना पिताजी के लैब में पहुचता है तो उसे वहाँ पर ग्रीन और रेड कलर की गोलिया दिखती है जब क्रिश्ना अपने पिताजी से उन गोलियों के बारे में पूचता है तो उसके पिताजी उसे कहते हैं कि वह गोलिया उनका एक आविश्कार है यानि इन्वेंशन है और उसके पिताजी कहते हैं कि अगर कोई एक ग्रीन और एक रेड गोली खाता है तो उसमें एक अलग एक शक्ति आ जाएगी यानि सूपर पावर्स जब कृष्णा अपने घर जाने के लिए निकलता है तब उसके पिताजी उसे दो ग्रीन और दो रैटरे की गोलियां देते और करते हैं कि इसे वक्ता आने पर इसका इस्तमाल करें और एक बात का खयार रखें कि गोलियों का ओवर्डोस यानि एक ही कलर की दो गोली खाने से आदमी की मत हो सकती है कृष्णा और गोलियों को अपनी जैब में रखता है और अपनी घर की तरह निकलता है मगर रास्ते में कुछ किड्नैपर्स अच्छा न कृष्णा के सामय आ जाते हैं और उसको किड्नैप करके उसके आतों को बांध कर अंधेरे कमरे में कैद कर लेते हैं तब कृष्णा को याद आता है कि पिताजी ने उसे जो गोलियां दी थी वो उसके जेब में थी वो किसी तरह से अपने बंदे हुए हाथ खोलने में कामियाब हो जाता है और अपने जेब में हाथ डालकर गोलियां बहार निकलता है लेकिन उस कमरे में अंधेरा होने की कारण कौनसी गोली ग्रीन और कौनसी गोली रैड है वो नहीं देख पाता तो अब आप मुझे बताईए कि कृष्णा क्या करे उन गोलियों में से रैड और ग्रीन कलर की गोली कैसे पेचाने और एक बात का खेयल रखिये कि गोलियों का ओवर्डोस या एकी कलर की दो गोली खाने से आदमी की मौत भी हो सकती है थोड़ा दिमा की उसकी जिये आपको कृष्णा की समस्या का फल मिल जाएगा क्या हुआ अभी तक सोच रहे हो चलो मैं ही बता देती हूँ क्रिष्णा ने बहुत सोचा और उसको उस समस्या का हल भी गया पता है क्रिष्णा ने क्या किया क्रिष्णा ने हरे गोली आधी खाई यानी दो आधी रैड और दो आधी ग्रीन हो गई ना एक रैड और एक ग्रीन अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गया हूँ तो इसे जरूर लाइप कीजिएगा और अपने फ्रेंज के साथ शेर कीजिएगा और ऐसी मज़ेदार वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा मेरी ये वीडियो को भी जरूर देखिएगा हमारी चैनल को फेस्बूक, इंस्टाग्राम और ट्वीटर पर फोलो कीजिएगा